नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। पाकिस्तान ने एक बार फिर अपनी थूथू कराई है और दुनिया में मजाक का पात्र बन गया है पाकिस्तान, या यूं कहें कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री। दरअसल कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ शिखर सम्मेलन चल रहा है। इसी सम्मेलन के दौरान पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच बैठक हुई, लेकिन इसी बैठक के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि शहबाज शरीफ मोए मोए मोमेंट का शिकार हो गए। जी हां, कई लोग शरीफ के बर्ताव को लेकर कमेंट कर रहे हैं। दरअसल जो वीडियो सामने आया है उसमें शहबाज शरीफ यानी पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और साथ ही रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन जो हैं एक साथ स्टेज पर खड़े हुए दिख रहे हैं। इसी दौरान शरीफ अचानक पुतिन को छोड़कर एक दूसरे नेता से हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। पाकिस्तान के सोशल मीडिया यूजर्स ही इस पर सवाल कर रहे हैं, आखिर ये कौन है जिनके लिए शरीफ ने पुतिन को छोड़ दिया, उनसे हाथ नहीं मिलाया और वो आगे बढ़ गए। जो वीडियो सामने आया है उसमें आप देख सकते हैं कि बराबर में खड़े शरीफ जब अचानक पुतिन को छोड़कर आगे बढ़ते हैं तो पुतिन भी चौंक जाते हैं और पाकिस्तानी प्रधानमंत्री जो हैं वो रूसी विदेश मंत्री जो सर्गेई लावरोव हैं उनको देखकर उनसे हाथ मिलाने के लिए शहबाज शरीफ आगे बढ़े और लावरोव से हाथ मिलाने के बाद शरीफ लौटते हुए फिर पुतिन के साथ मुलाकात करते हैं, उनसे फोटो खिंचवाते हैं। यानी यहां पर यह देखने को मिला कि रूस के राष्ट्रपति से ज्यादा रूस के विदेश मंत्री को यहां पर जो है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री तवज्जो देते नजर आ रहे हैं। हालांकि शहबाज शरीफ को देखकर पुतिन भी हंस पड़े कि किस तरीके से जो है एक राष्ट्र अध्यक्ष को छोड़कर जो है शहबाज शरीफ एक देश के विदेश मंत्री की तरफ हाथ बढ़ाते हुए आगे बढ़ गए। दरअसल ये कुछ सेकंड का जो वीडियो है इसमें सब कुछ थोड़ा अटपटा सा लगता है, लेकिन दोनों नेता सब कुछ संभाल भी लेते हैं और ये वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। लोग पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ पर अलग-अलग तरह के कमेंट कर रहे हैं। कोई कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ और पाकिस्तान में कितनी अक्ल है, ये तो इस वीडियो से ही समझ में आता है। पाकिस्तान ऐसा ही है, इस तरीके के कमेंट्स लोग कर रहे हैं और कहीं ना कहीं पाकिस्तान और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ जो है दुनिया में एक बार फिर से मजाक का पात्र बनकर रह गए हैं। लेकिन ये तो हुआ सोशल मीडिया पर जो चर्चा शहबाज शरीफ के इस वीडियो को लेकर चल रही है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की जो ये मुलाकात हुई है, इस मुलाकात की भी खूब चर्चा हो रही है, क्योंकि सब जानते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin के बीच किस तरीके के रिश्ते हैं, कितने अच्छे वो मित्र हैं, किस तरीके से दोनों देश एक दूसरे को अलग-अलग जो क्षेत्र है उसमें सहयोग करते हैं। लेकिन इन सब के बीच जो है रूस, आ, के राष्ट्रपति से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की ये मुलाकात भी चर्चा में बनी हुई है। हालाँकि अब पाकिस्तान के रूस से संबंध धीरे-धीरे बेहतर हो रहे हैं, जो एक वक्त पर शायद नहीं थे। आ, पाकिस्तान, आ, और साथ ही रूस दोनों देश कई मोर्चे पर भागीदारी बढ़ा रहे हैं। पाकिस्तान के अखबार डॉन की रिपोर्ट के मुताबिक, आ, जो ये शंघाई सहयोग संगठन की बैठक थी, इसमें रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin के साथ मुलाकात में पाकिस्तानी, आ, जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने पश्चिमी प्रतिबंधों से बचने के लिए बार्टर सिस्टम अपनाने की बात कही है। बार्टर सिस्टम में दोनों देश बिना किसी करेंसी का इस्तेमाल के अपनी चीजों को बदलकर बिजनेस कर सकते हैं। शरीफ ने कहा कि 1950 और 1960 के दशक में पाकिस्तान और रूस के बीच बार्टर सिस्टम की मदद से ही व्यापार होता था और इसे फिर से लाया जाना चाहिए। तो ये तमाम चीजों पर चर्चा हुई, लेकिन मैं आपको जानकारी दे दूँ कि रूस की यात्रा अब भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi भी करने जा रहे हैं और इसको लेकर जो जानकारी सामने आई है, विदेश सचिव विनय खन्ना ने जानकारी दी है कि Putin के निमंत्रण पर
Uh, with regard to the scheduling of the Prime Minister's visit to Russia, uh, as I mentioned in my opening remarks and in a subsequent answer also, uh, we look at our relationship with Russia, uh, purely from a framework of reference of bilateral relationships. Uh, annual summit has not been held between the two countries since 2021, and this was scheduled and it's been scheduled to be held at this time. I think, uh, this is all there is to it. Uh, I would not, uh, want to read anything more in that in terms of, uh, its significance, except to say that we attach great importance to this annual summit. Uh, it has not, it's taking place after three years, three years, and there is a significant amount of, uh, uh, agenda issues to be taken up by the two leaders to give them new direction, drive, and momentum. Um, insofar as the civil nuclear cooperation is concerned, the question relating to that, I mentioned, look, this is an important area of our energy partnership. Kudankulam 1 and 2, uh, the two sites are operational, and 3 to 6 are, are, in, uh, are currently in progress. I do not have anything specific to share with you with regard to the alternate site at this stage. Whenever we have that information, we'll be very happy to share it with you.
8 से 9 जुलाई तक रूस की दो दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर रहेंगे और वो 22वें भारत रूस शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे, जिसमें दोनों देशों के बीच बहुआयामी संबंधों की पूरी श्रृंखला की समीक्षा की जाएगी। साथ ही पुतिन जो हैं, जब प्रधानमंत्री वहां पर पहुंचेंगे तो उनके लिए रात्रि भोज का आयोजन भी करेंगे, ये भी जानकारी सामने आई है। तो कुल मिलाकर एक तरफ ये पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ से रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की मुलाकात, वो भी शंघाई सहयोग संगठन में, और उसके ठीक बाद यानी 8 से 9 जुलाई को प्रधानमंत्री जो है वो रूस का दौरा करने जा रहे हैं। तो ऐसे में दोनों देशों के बीच जाहिर तौर पर ये जो मुलाकात होगी वो काफी अहम होगी और भारत रूस शिखर सम्मेलन में रक्षा, निवेश, ऊर्जा सहयोग, शिक्षा, संस्कृति और लोगों के बीच आदान प्रदान जैसे क्षेत्र सहित द्विपक्षीय संबंधों के संपूर्ण दायरे की समीक्षा होगी, ऐसी जानकारी सामने आई है। ये जानकारी भारतीय विदेश मंत्रालय की ओर से दी गई है। लेकिन एक और सवाल जो लगातार बना हुआ है वो ये कि जो कजाकिस्तान में शंघाई सहयोग संगठन हुआ है उसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi क्यों नहीं गए, इसको लेकर भी लगातार जो है सवाल बने हुए हैं। लेकिन जो कारण है वो ये है कि दरअसल चीन के साथ भारत का तनाव है, ये बात जगजाहिर है और इसी मामले से परिचित लोगों ने ये जानकारी दी कि पीएम Modi ने पहले पुष्टि की थी कि वो कजाकिस्तान के अस्ताना में जो शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन है उसमें हिस्सा लेंगे, लेकिन बाद में उन्होंने अपनी जगह विदेश मंत्री एस जयशंकर को वहां पर भेज दिया। और पीएम Modi ने यह सोचकर शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए हामी भरी थी कि वहां रूस, चीन और ईरान के नेताओं के अलावा मेजबान कजाकिस्तान और अन्य जो मध्य एशियाई नेताओं से मुलाकात होगी। लेकिन चूंकि शी जिनपिंग के साथ कहीं ना कहीं भारत और भारत के राष्ट्र अध्यक्ष की नहीं जम रही है, जिस तरीके के कहीं ना कहीं तनाव की स्थिति भारत और चीन के बीच है, तो ऐसे में आ, कहीं ना कहीं ये जो यात्रा थी प्रधानमंत्री ने ये दौरा टाला और विदेश मंत्री को उन्होंने अपनी जगह पर वहां भेजा। लेकिन अब भारत ने 2023 में जो है शंघाई सहयोग संगठन की अध्यक्षता की, लेकिन शिखर सम्मेलन का आयोजन वर्चुअल मोड में किया था। पीएम Modi ने समरकंद में 2022 के जो शिखर सम्मेलन में भाग लिया था, लेकिन चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के साथ कोई बैठक नहीं की थी। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं चीन और भारत के ये रिश्ते रहे हैं और एक बार फिर से पीएम Modi ने चीन की वजह से कहीं ना कहीं अपने पांव पीछे खींचे हैं, क्योंकि चीन जाहिर तौर पर जिस तरीके का तनाव भारत में करता रहा है तो उस तमाम चीजों को देखते हुए ही ऐसा किया गया है, ऐसी जानकारी सामने आई है। लेकिन कुल मिलाकर एक तरफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने अपना मजाक जो है वो इस शिखर सम्मेलन में बनवाया। पाकिस्तान का मजाक एक तरीके से बना और उसके बाद मुलाकात जो रूस के राष्ट्रपति के साथ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की हुई, आठ से नौ जुलाई के बीच का जो प्रधानमंत्री का रूस का दौरा है, अब देखना दिलचस्प होगा कि ये मुलाकात और प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ जो रूस के राष्ट्रपति की मुलाकात होगी उसके बाद क्या कुछ चीजें निकलकर सामने आती हैं, किस तरीके से दोनों देश जो है वो कहीं ना कहीं अपने संबंधों में किस तरीके का सुधार करते हैं, किस तरीके से चीजें आगे बढ़ती हैं, ये आने वाले वक्त में देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरी खबर को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।